Good morning everyone, welcome back again बेटा। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं आपकी एक्सरसाइज 9.1, 9.1 क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3, 9.1 क्वेश्चन नंबर 2 एंड 3। तो आते हैं आपकी क्वेश्चन नंबर 2 और 3 पे। क्वेश्चन नंबर 2 आपका क्या कह रहा है, आपको क्या गिवन है, साइड ऑफ स्क्वायर। ठीक है, ये क्या है, किसी स्क्वायर्स की साइड है। ठीक है, किसी स्क्वायर की साइड है ये जो है। ठीक है, फिर मेरे को क्या निकालना, perimeter. बेटा मैंने आपको क्या बताया था, perimeter is sum of all sides, right. और स्क्वायर के अंदर कितनी साइड्स होती हैं, 4, राइट। स्क्वायर के अंदर कितनी साइड होती है, 4। और we know square के अंदर जो चारों साइड होती हैं वो इक्वल होती हैं। क्या होती हैं, इक्वल लेंथ की। अब एक बात बताओ, मैंने आपको बताया था 7 प्लस, आप ये लिखोगे 7 को 7 प्लस 7 प्लस 7 प्लस 7, ऐसे करने की बजाय आप ये देखो 7 कितनी बार आया है, 7 कितनी बार आया, 4 टाइम, 1 2 3 4। तो इसको किससे मल्टीप्लाई कर दोगे, 4 से, तो डायरेक्ट आंसर। तो यहाँ से मेरे पास फॉर्मूला बना कि अगर मेरे को निकालने हो, निकालना हो perimeter ऑफ अ स्क्वायर, तो स्क्वायर का perimeter मेरे पास क्या होता है बेटा, 4 इंटू साइड। जो आपको साइड गिवन है, जो आपको साइड गिवन है उसको किससे मल्टीप्लाई कर दो, 4 से। तो 7 4 ज़ा, आपने अलग अलग लिख के दिखाना है। Perimeter of square is equal to 4 into side, यानी कि 4 इंटू 7, यानी कि 28 सेंटीमीटर। तो कितना आ गया यहाँ से, 28 सेंटीमीटर। यहाँ पे क्या आ जाएगा, 11 इंटू 4 यानी कि 44, राइट। यहाँ पे 15 इंटू 4 यानी कि 15 फोर ज़ा 60। यहाँ आ जाओ, ये देखो 30, 30 क्या करोगे, 30 इंटू 4 तो कितना आ जाएगा, 120। ये 42 इंटू 4, 4 टू ज़ा 8, 4 फोर ज़ा 16, कितना आ गया, 168 centimetre. Next 49 into 4 which is equal to 4 nine ज़ा 36, 3 कैरी कर गए, 4 फोर ज़ा 16 और 3 19, तो कितना आ गया, 196। Now next, next is your 64, तो 64 इंटू 4, राइट, कितना आ जाएगा, 4 फोर ज़ा 16, कैरी कर गया 1, 4 सिक्स 24 एंड 1 25, कितना आ गया, 256। अगेन 72 इंटू 4, 4 टू ज़ा 8 एंड 4 सेवन ज़ा 28, कितना आ गया, 288 सेंटीमीटर। अब आ जाओ नेक्स्ट पे। ये तो हमने पढ़ा कि स्क्वायर क्या, स्क्वायर का perimeter क्या होता है। अब हम किसके बारे में बात कर रहे हैं, रेक्टेंगल के बारे में। बेटा रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी क्या कहती है कि opposite sides are equal in parallel. क्या होती है, opposite sides are equal in parallel. ठीक है, तो अगर मैं बात करूं, ये आपका रेक्टेंगल है, इसको क्या बोलते हैं बेटा, लेंथ। इसको क्या बोलते हैं, या फिर इसको लेंथ बोलते हैं, अगर मैं कंपेयर करूं तो this is your length and this is your breadth. तो ये लेंथ है तो ये भी आपकी लेंथ, ये ब्रेड्थ है तो ये भी आपकी ब्रेड्थ। तो देखो दो बार तो लेंथ आई तो टू एल प्लस दो बार क्या आई ब्रेड्थ, तो क्या बन गया टू बी। टू टू दोनों के पास है, बाहर निकाल लिया, क्या आ गया एल प्लस बी। तो ये किसका फॉर्मूला है बेटा? perimeter का। किसका? perimeter ऑफ रेक्टेंगल। किसका? perimeter ऑफ रेक्टेंगल। अब आ जाओ क्वेश्चन पे। लेंथ आपको कितनी दे रखी है? 16। तो क्या लिखोगे? Length of rectangle is given to be 16 metre. कितनी दे रखी है? 16 मीटर। फिर यहाँ पे ब्रेड्थ ऑफ रेक्टेंगल 11 मीटर। कितनी? 11 मीटर। तो यहाँ से क्या निकालना है बेटा? perimeter. perimeter अभी अभी हमने क्या डिसाइड किया, क्या आया? 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेड्थ। तो 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेड्थ। जहाँ पे लेंथ है उसकी लेंथ की वैल्यू पुट करो, प्लस जहाँ पे ब्रेड्थ है ब्रेड्थ की वैल्यू पुट करो। 2 इंटू सिक्स प्लस वन सेवन, वन प्लस वन टू, तो टू सेवन ज़ा फोर्टीन, कैरी कर गया वन, टू टू ज़ा फोर एंड वन फाइव, तो कितना आ गया 54 सेंटीमीटर। perimeter कितना आया? 4 सेंटीमीटर। तो बेटा आज हमने दो फॉर्मूले रिवाइज किए। First is perimeter of square, क्या होता है? 4 इंटू साइड। दूसरा क्या है? रेक्टेंगल का perimeter, और वो क्या होता है? 2 into length plus breadth. Clear? तो बेटा नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलते हैं अगले क्वेश्चंस के साथ। तब तक अच्छे से प्रैक्टिस करते रहिए। Thank you so much.